हेलो स्टूडेंट्स, फर्स्ट ईयर में आप कबीरदास जी का पदावली अध्ययन कर रहे थे। इसमें तीन पदावली आपने अध्ययन किया है। चौथे पदावली का अध्ययन आइए करते हैं। पंडित बात बदनते झूठा, राम कहा दुनिया गति पावे, खाड़ कहा मुख मीठा, पावक कहा पाँव जे दाझे जल के तृषा बुझाई, भोजन कहा भूस जे भाजे तो सब कोई तिर जाई, नर के साथ सुआ हरि बोले हरि प्रताप न जाड़े, जो कबहू उड़ जाई जंगल में बहुर न सुरत आड़े, साची प्रीत विषय माया सु हरि भक्ति सु हासी, कहें कबीर प्रेम नहीं उपजे बाधे जमपुर जासी। कबीरदास जी ने इसमें शास्त्र ज्ञान को मिथ्या बताया है और अनुभूत ज्ञान को ही सत्य मानते हुए इन दृष्टांतों के माध्यम से जो अनुभूत ज्ञान है उसका समर्थन किए हैं। इसमें आप सबसे पहले काठिन्य निवारण जान लें, इसको समझ लें कि वाद माने सिद्धांत, बदनते माने कहते हैं, पंडित वाद बदनते झूठा, झूठा माने मिथ्या। राम कहा दुनिया गति पावे, खाड़ माने होता है शक्कर, और कहा मुख मीठा, मीठा आप जानते हैं, पावक माने अग्नि, दाझे माने जलाना और तृषा माने प्यास, भोजन कहा भूस जो भाजे, भूस माने भूख, भूस जे भाजे सो सब कोई तिर जाई। और नर के साथ सुआ माने तोता, हरि बोले हरि प्रताप रे प्रताप न जाड़े माने नहीं जानता, जो कभू उड़ जाई जंगल में बहु न सुरत आड़े। जो जंगल में जो तोता एक बार उड़ जाता है अपने पिंजरे से, फिर से वो वापस नहीं आता। साची प्रीति विषय माया सु हरि भक्ति सुहासी। प्रीति माने प्रेम, माया माने मोह माया, विषय माने विषय वासना। कब कहें कबीर प्रेम नहीं उपजो बाध्यो जमपुर जासी। कबीरदास जी कहते हैं कि अगर प्रेम नहीं उत्पन्न होता तो यमपुर, यमपुर माने यमलोक में, बाधे जमपुर जासी माने बंधन होता है अगर प्रेम नहीं होता तो। तो इसमें आपको पहले ही बताया गया कि कबीरदास जी ने अपने ये जो शास्त्र ज्ञान है इसको मिथ्या मानते हैं और अनुभूत ज्ञान को ही सत्य मानते हैं, जो इन दृष्टांतों द्वारा प्रमाणित भी करते हैं। तो आइए इनके बारे में थोड़ा अध्ययन करें, क्या है। कबीरदास जी कहते हैं कि मेरे विचार से पंडित लोग जो शास्त्र वचन को प्रमाण मानते हैं वो मिथ्या है। मेरे विचार से शास्त्र ज्ञान, शास्त्र ज्ञान सत्य नहीं होता, अपितु अनुभूत ज्ञान सत्य होता है। केवल वाक्य ज्ञान से मुक्ति नहीं मिलती, यह ध्रुव सत्य है। क्या राम राम कहने मात्र से दुनिया के लोगों को मोक्ष मिल सकता है? क्या खान कहने से मुख मीठा हो जाता है? क्या भोजन का कथन करने मात्र से भूख शांत हो जाती है? भूख तो तभी शांत होगी जब भरपेट भोजन कर लिया जाएगा। इसी प्रकार राम कहने से मुक्ति नहीं मिलती। मुक्ति तो तभी मिलती है जब राम की अनुभूति सच्चे भाव से हृदय में होती है। अगर केवल राम कहने भर से मुक्ति मिल जाती तो दुनिया में सब कोई मोक्ष पा लेता, लेकिन केवल राम मात्र कहने मात्र से, राम का नाम लेने मात्र से मोक्ष नहीं मिलता, मुक्ति नहीं प्राप्त कर सकते। कबीरदास जी कहते हैं कि पिंजड़े का तोता नर के साथ सुआ हरि बोले हरि प्रताप न जाड़े। माने इन्होंने कहा कि पिंजड़े का तोता राम राम कहता है, किंतु राम के प्रताप से तथा राम शब्द के अर्थ से परिचित नहीं होता। राम उसके लिए शब्द मात्र हैं, अनुभूति नहीं है। इसलिए वह तोता जंगल में जब उड़ जाता, उड़ जाने पर कभी राम नाम का स्मरण नहीं करता। कह नर जो कभू उड़ जाए जंगल में बहु न सुरत आए, फिर से उसके स्मरण नहीं आता राम नाम का, फिर से वो राम नाम नहीं लेता। जिन्हें विषय वासनाओं से प्रेम है, जो ईश्वर भक्तों का उपहास करते हैं, कबीरदास जी कहते हैं कि ऐसे लोग, कैसे लोग जो ईश्वर के भक्तों का उपहास करते हैं, ऐसे लोग, ऐसे लोगों का निश्चय ही नरक यात्रा करनी पड़ती है और यमलोक में उन्हें बंधन मिलता है, उन्हें बंधन में डाल दिया जाता है। कहा कि बाध्य जमपुर जासी, मैंने यमलोक में उनको, उनके लिए उपहास करना बंधन हो, होगा। इसमें आप लिखेंगे भाषा सधुक्कड़ी गुण प्रसाद शांत रस, ये आपको पहले भी लिखवाया जा चुका है अन्य पदों में भी, और आप लिखेंगे इसमें कबीर शास्त्र ज्ञान से अनुभूत ज्ञान को अधिक महत्व देते हैं और व्यक्ति को विषय वासना एवं माया त्याग कर ईश्वर के प्रति सच्चा प्रेम करना चाहिए, ऐसा तभी मुक्ति मिल सकती है, ऐसा कबीर का विश्वास है। हेलो स्टूडेंट्स, फर्स्ट ईयर में आपने चार पद्य का अध्ययन किया है पदावली से कबीरदास जो पढ़ रहे थे। पांचवें पद्य का और छठे पद्य, छह पद्य तक ही है, छह ये अंतिम पद्य है। तो पांचवें पद्य का आइए अध्ययन करते हैं। हम न मरे मरी हैं संसारा, हमको मिला जियावन हारा।
अब न मरो मरने मन माना, तेई मुए जिनी राम न जाना। साकत मरै संत जन जीवें, भरि भरि राम रसायन पीवें। हरि मरिहैं तो हमहू मरिहैं, और हरि न मरे तो हम काहे को मरिहैं। कहें कबीर मन मन ही मिलावा, अमर भय सुख सागर पावा। काठिन्य निवारण करेंगे। हम न मरे मरिहैं संसारा, हमको मिल्या जियावन हारा। मिल्या मने मिल गया, जियावन हारा मने जीवित रखने वाला। मुए मने मर गए, हम मुए मने मरना होता है। हम अब हम न मरे मरने मन माना, तेई मुए, मुए मने मर जाना, जिन राम न जाना, राम जो राम को नहीं जानते ऐसे लोग। जिन में जिन्होंने साकत मरे संत जन, साकत में शक्ति के उपासक यानी शाक्त। और राम रसायन मने राम रूपी रसायन यानी ईश्वरीय आनंद। हरि, हरि मने ईश्वर, सुख सागर मने सुख का सागर, सुख सागर पावा, सुख सागर पावा में रूपक अलंकार है, सुख रूपी सागर। तो प्रसंग में आप लिखेंगे कि जिसे परमात्मा की कृपा प्राप्त हो, हो गई तथा जिसने ईश्वर में अपनी लगन लगा ली, वह मृत्यु से नहीं डरता। ऐसी जीव अमरता की अनुभूति करने लगता है। इस पद में कबीर ने यही भाव व्यक्त किए हैं। कबीरदास जी कहते हैं कि भले ही सारा संसार मर जाए पर मैं नहीं मरने वाला, क्योंकि मुझे परमात्म बोध हो गया है और वह परमात्मा मुझे जीवित रख रहा है। कहा कि अब न मरे मरने मन माना, तेई मुए जी राम न जाना। जो राम को नहीं जानता, जो ईश्वरीय आनंद से वंचित है, उनकी मृत्यु होगी, मेरी मृत्यु नहीं होगी। सच तो यह है कि अब मरने के लिए मन तैयार ही नहीं। इस संसार में केवल दो ही मरते हैं, वे ही मरते हैं जिन्होंने प्रभु को नहीं जाना समझा। हमने पहले ही बताया, तेई मुए बिन राम न जाना, ते मुए बिन जिन राम न जाना। वे मरते हैं जिन्होंने जो राम को नहीं जानते, जिन्होंने प्रभु को नहीं जाना समझा है, जिसने ईश्वर को जाना ही नहीं है। आत्मा की अमरता का बोध हो जाता है, ऐसा प्राणी नहीं मरता। कहा है कि इस संसार में शक्ति के उपासक शाक्त भले ही मर जाएं, किंतु संत जन जो हैं भरी भरी राम रसायन पिए। कहे साकत मरे संत जन जीवे, भरी भरी राम रसायन पिए। वो शक्ति के उपासक भले ही मर जाए, किंतु संत जन जो जन है, सज्जन है, फिर भी जीवित रहते हैं और वे राम रूपी रसायन ईश्वरीय आनंद का निरंतर रसपान करते हैं। जीवात्मा उस परमात्मा का ही अंश है। अतः मैं इस सत्य को जानकर इस निष्कर्ष पर पहुंच गया हूं कि परमात्मा के मरने पर ही आत्मा मरेगी।
हरि मरी हैं तो हम मरी हैं, यानी परमात्मा के मरने पर ही मैं मरूंगा, और हरि न मरे तो हम काहे को मरी हैं। यानी जीवात्मा भी परमात्मा के समान अजर अमर रहेगी। कबीरदास जी कहते हैं कि जब साधक जीवात्मा अपने मन को परमात्मा में मिला देती है तो वह अमरत्व का बोध प्राप्त कर लेती है और सुख सागर में निमग्न हो जाती है। वही कहा कि अमर भय सुख सागर पावा, कहें कबीर मन मन ही मिला। माने आत्मा जो है परमात्मा में मिल जाती है, ये मन पूरी तरह से ईश्वर में, ईश्वरा, ईश्वर में लीन हो जाता है। तो वही कहा कि वह जब ईश्वर में लीन हो जाएगा, मन बिल्कुल रम जाएगा, तो वह ईश्वरीय सुख रूपी सागर में विलीन होगा। यही कहा है कि इसमें सुख सागर में रूपक अलंकार है। आप इसमें काव्य सौंदर्य भी लिखेंगे कि जीवात्मा और परमात्मा में एक एकत्व की अनुभूति इस पद में की गई है। परमात्मा के गुण ही जीवात्मा में है, अतः वह, वह भी अजर अमर है। और सुख सागर में रूपक अलंकार आप लिखेंगे ही, और शांतरस भाषा सदुक्कड़ी गुण प्रसाद ये लिख लेंगे। अंतिम पद है, काहेरी नलनी तू कुमिलानी, तेरे ही नाल सरोवर पानी, जल में उत्पत्ति जल में बास, जल में नलनी तोर निवास, ना तलि तपति न ऊपर आगी, तोर हेतु कहूँ कासनि लागी, कहें कबीर जे उदिक समान, ते नहीं मुए हमारे जान। ये अंतिम पद है। कमलिनी मने नलिनी, और दूसरा अर्थ है इसका कमलिनी जो नलिनी, काहेरी नलिनी, नलिनी मने कमलिनी, वही बात है, नलिनी मने कमलिनी कही है, नलिनी की बात एक ही है। काहेरी नलिनी तू कुम्हिलानी, कमलिनी एक तो कमलिनी अर्थ है उसका नलिनी का, और दूसरा ये जीवात्मा है। वो कबीर का दर्शन इसमें है। कबीरदास जी ने इस आत्मा को ही नलिनी माना है। कहा काहे नलिनी तू कुमिलानी, तेरे ही नाल सरोवर पानी। सरोवर पानी में तालाब का जल, यानी दूसरा अर्थ हो जाएगा परमात्मा। उत्पत्ति जल में उत्पत्ति जल में वास, उत्पत्ति मने उत्पत्ति, हेतु मने प्रेम, उदिक मन जल, उदक, जल में उत्पत्ति जल में वास, जल में नलनी तो ना तल तपत न ऊपर आग, हेतु कहूँ कासन लाग। अर्थात आप लिखेंगे प्रसंग कि इस पद में कबीरदास जी ने अन्योक्ति के माध्यम से जीवात्मा और परमात्मा के एकत्व का बोध कराया है। इसका एक अर्थ कमलनी के पक्ष में पहले आप जाना, फिर दूसरा अन्योक्ति परक अर्थ भी जीवात्मा के पक्ष में आप सुनेंगे। पहले कमलिनी के पक्ष में जो लौकिक रूप में है, तो सरोवर में जैसे कमलनी है, उसको दृष्टांत मान करके कबीरदास जी ने कहा कि हे कमलनी, तू क्यों कुमला गई है? सरोवर का जल तो तेरी नाल के पास ही है, फिर भी भला तेरे मुरझाने का क्या कारण है? क्यों मुरझाई हुई है? तू जल में ही उत्पन्न होती है, जल में ही रहती है और अंततः जल में ही तेरा अंतिम विलय हो जाता है। इस प्रकार तू जल की एक क्षण को भी अलग नहीं होती, जल से बिल्कुल एक क्षण भी अलग नहीं होती। तो तेरे नाल में कोई तपन है? न ऊपर ही तू तप्त हो रही है और न नीचे ही तप्त हो रही है। फिर भला तेरा प्रेम किससे हो गया है? किसके कारण तेरी उत्फुल्लता समाप्त हो गई है? कबीरदास जी कहते हैं कि जो जल के समान, अर्थात जल के, जल से कभी अलग नहीं होते, वे मेरे विचार से तो कभी मृत्यु का वर्ण नहीं करते, वे तो अमरत्व को प्राप्त कर लेते हैं। तो इसमें वही कहें जे कबीर जी उदिक समान, बिल्कुल जल के समान, और उनकी मृत्यु ते नहीं मुए हमारे जन, मेरे समझ से वो कभी मरते ही नहीं। ये तो रहा कमलनी के पक्ष में, अर्थात दृष्टांत जो कमल का जो नाल है, कमल का जो पुष्प है, उसको दृष्टांत मान करके लौकिक जगत में एक उदाहरण दिया है कवि ने। दूसरा, इसी में जो कबीर का दर्शन है वो जीवात्मा के पक्ष में यह कि अरे जीवात्मा, तेरे दुख का क्या कारण है? तू परमात्मा से कभी अलग नहीं होती, फिर भला क्यों मुरझा रही है? तू परमात्मा से ही उत्पन्न होती है, परमात्मा में ही स्थित रहती है और अंततः उसी परमात्मा में विलीन हो जाती है। इस प्रकार तू निरंतर परमात्मा का अंश होकर रहती है। तेरा प्रेम किन सांसारिक विषय वासनाओं से हो गया है जिसके कारण तेरी प्रसन्नता नष्ट हो गई है? कबीरदास जी कहते हैं कि जो स्वयं परमात्म स्वरूप है वे कभी मृत्यु का वर्णन नहीं करते। जीवात्मा तो परमात्मा का ही अंश है, अतः उसके विनष्ट होने का तो प्रश्न ही नहीं होता। आप इसमें भी काव्य सौंदर्य लिखेंगे कि जीवात्मा और परमात्मा की एकता की अनुभूति है, अन्योक्ति अलंकार है, लाक्षणिक प्रतीकात्मक शैली है और कमलनी जीवात्मा का प्रतीक है तथा जल परमात्मा का शांत रस, भाषा सदुत्कड़ी, गुण प्रसाद आदि ये भी लिख लेंगे आप। इस प्रकार से कबीर द्वारा लिखित ये पदावली जो कबीर ग्रंथावली से लिया गया था समाप्त होता है और कबीर का संपूर्ण अध्याय का अध्ययन फर्स्ट ईयर में पहला अध्याय आपने कर लिया। Okay, thank you.